Hello friends, myself doctor Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं crooked nose rhinoplasty, deviated nose rhinoplasty. क्या है deviated nose राइनोप्लास्टी? पर दोस्तों, वीडियो पे आगे बढ़ने से पहले दिए गई बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आ, दोस्तों, सबसे पहले हम जानेंगे क्या है crooked nose और deviated nose यूजुअली जो हम बोलते हैं। आ, दोस्तों, deviated nose that means हमारा जो nose का जो ऊपर का जो पार्ट है वो बेसिकली क्या है कि एक साइड में जो है वो मिड लाइन में नहीं होके और एक तरफ जो है वो डेविएटेड होता है, उसको deviated nose बोला जाता है। दूसरा है crooked nose rhinoplasty. Crooked nose rhinoplasty में दोस्तों हमारा नाक का जो ऊपर का डोरसम का पार्ट है वो कर्व्ड होता है, आइदर द सी शेप और एस शेप, उसमें जो कर्व होता है उसको crooked nose rhinoplasty. So this is the basic difference between the crooked nose and deviated nose rhinoplasty. Basically crooked nose वो मिड लाइन में नहीं होकर डेविएटेड होता है, और जो बेसिकली जो deviated nose होता है वो उसका डोरसम स्ट्रेट होता है, बट वो मिड लाइन में नहीं होता। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ हम बात करते हैं क्या है crooked nose. दोस्तों, जब crooked nose या जो deviated nose है उसकी वजह से हमारा नाक का जो है अंदर का फ्रेमवर्क जो है वो डेविएटेड होता है, वो जो है विकृत होता है। उस विकृति के कारण हमें nose से फंक्शनल ब्लॉकेज होता है, हमें nose से क्या है ब्रीदिंग नहीं होती, हमारा नेजल ब्लॉकेज रहता है। एंड बहुत बार क्या होता है कि nose का जो एक छोटा पोर्शन या जो पार्ट जो है वो सेप्टम का टेढ़ा मेढ़ा होता है, उसके कारण बेसिकली क्या है nose से ब्लीडिंग होती है, नाक से जो है वो बहुत बार जो है वो एक तरफ ब्रीदिंग नहीं होता। दूसरा दोस्तों, उसमें जो है nose का जो है ऊपर का कॉस्मेटिक जो है लुकिंग में भी जो है nose जो है हमारे को ऑकवर्ड लगता है, वो अपना जो चेहरे के सेंटर में नहीं लगता। सो, ये कॉस्मेटिक एंड फंक्शनल दोनों डिफॉर्मिटी crooked nose राइनोप्लास्टी में बेसिकली हमारे बॉडी पे इफेक्ट होता है। अब अगर हम इसके ट्रीटमेंट की बात करते हैं, सो दोस्तों सर्जरी से पहले एक nose का एक सीटी स्कैन करा के ये देखा जाता है कि हमारे nose में जो डेविएटेड जो है अंदर का फ्रेमवर्क की जो विकृति है वो कितना है, कितनी एक्सटेंट में है, और कहीं कोई साइनस में तो कोई उसके कारण कोई फ्लूइड या ब्लड तो कहीं इकट्ठा नहीं है। सो, उसके बाद सीटी स्कैन में हमें डिसाइड किया जाता है कि हमारा गोल बनाया जाता है कि हमें फंक्शनल और कॉस्मेटिक दोनों तरीके से इसको ठीक करना है। उसके बाद इसके जो ठीक करने का तरीका है वो सेप्टोराइनोप्लास्टी एक सर्जरी होती है। उस सर्जरी के माध्यम से जो नाक का जो इनर फ्रेमवर्क है, नाक का जो अंदर का जो पूरा का पूरा जो है बोनी वॉल्ट है, कार्टिलेज है, उसको सबको स्ट्रेट किया जाता है। एंड उसका जो गोल है, उसका उद्देश्य है, we just get a blockage free nose, यानी हमारा जो nose है वो रेस्ट ऑफ लाइफ में जो है वो nose क्या है बिल्कुल ब्लॉकेज नहीं हो, हमें ताउम्र जो है वो आराम से जो है ब्रीदिंग हो।
सेकंड, जो बाहर का डेविएशन है, बाहर का जो क्रुकेडनेस थी या बाहर का जो डेविएशन था या जो भी हमारी विकृति थी उसको बेसिकली करेक्ट किया जाता है। अमूमन दोस्तों अगर हम बात करते हैं तो करीब करीब तीन से चार घंटे का ये सर्जरी होती है। सर्जरी के बाद में जो है एक दिन पेशेंट को एडमिट रखा जाता है एंड सर्जरी के बाद में nose के ऊपर एक छोटा प्लास्टर लगाया जाता है। वो प्लास्टर कमिंग टेन डेज हटाया जाता है एंड टेन डेज बाद जब हम प्लास्टर हटाते हैं तो नोबडी कैन रिकॉग्नाइज कि कहाँ से हमने क्या किया हुआ है। हमें बाहर से जो है उसमें निशान या बाहर से कोई सूचर वगैरह ऐसा पता नहीं लगता। अमूमन लोगों को ये टेंशन रहती है कि nose के बाहर से जो निशान आ जाएगा या, या उसके अंदर जो है स्कार बन जाएगा। सो, अगर उसको जो हम nose को यहाँ से ओपन करते हैं, उसको मेटिकुलस टेक्निक से बंद किया गया है तो यूजुअली ऐसा स्कार या इतना निशान हमें विजिबल नहीं होता। बात करते हैं पोस्ट ऑपरेटिव के है, रूटीन सभी कुछ काम हम कर सकते हैं। कुछ चीज़ें हैं जैसे स्मोकिंग है, हैवी वेट लिफ्टिंग है, अल्कोहल है, ये करीब एक महीने तक पेशेंट को अवॉइड करना होता है। Rest he can do, treadmill कर सकता है, वॉक कर सकता है, बाकी सारी चीज़ें सब वो नॉर्मल कर सकता है। सो, दोस्तों ये है crooked nose राइनोप्लास्टी या deviated nose राइनोप्लास्टी, जिसके माध्यम से जो है हम हमारे nose को बेटर शेप में और जो हमारा nose का जो फंक्शनली ब्लॉकेज है उसको करेक्ट कर सकते हैं। सो, दोस्तों नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग है क्या है, what is the reason of the crooked nose और deviated nose. बहुत बार पेशेंट दोस्तों ओपीडी में आता है, उसका ये सवाल होता है कि मेरा जो nose है ये इसका क्या कारण है। मोस्ट uh, कॉमन जो रीज़न है दोस्तों crooked nose और deviated nose का रीज़न है ट्रॉमा। वो ट्रॉमा रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट भी हो सकता है, मीन वाइल वाइल प्लेइंग भी हो सकता है। बहुत बार क्या है बचपन में क्रिकेट बॉल इंजरी होती है, बच्चा जो है पलंग से गिर जाता है, इन सब के कारण जो nose पे जो इंजरी होती है वो ट्रॉमा एक कॉमन कारण होता है। इसके अलावा दोस्तों सेकंड जो है वो बहुत बार क्या है डेवलपमेंटली भी होता है, यानी कोई ट्रॉमा की हिस्ट्री नहीं होती, इसके बावजूद भी जो है अंदर वाला जो सेप्टम है और जो हमारा बोनी सेप्टम है वो इतना डेविएटेड होता है कि वो पूरे जो एंटायर nose को है डेविएटेड और वो वन साइड में जो है वो टिल्टेड कर देता है। सो, ये सेकंड जो इम्पोर्टेंट डेवलपमेंटल है। थर्ड दोस्तों कंजेनाइटल भी है, जन्मजात। बहुत बार क्या होता है कि कुछ पेशेंट्स को जो है क्लेफ्ट लिप होता है, क्लेफ्ट पैलेट होता है, उसको उसके तालू में डिफेक्ट होता है, उसके होठ में डिफेक्ट होता है, तो साइमल्टेनियस उस टाइम पे भी उसके साथ में भी जो है नाक का जो डेविएशन होता है जिससे crooked nose बोलते हैं। आ, दोस्तों बहुत बार क्या होता है कि कोई हिस्ट्री नहीं होती पेशेंट्स की, ट्रॉमा की भी नहीं होती, डेवलपमेंटल भी नहीं होती। बहुत बार क्या है कि डिलीवरी के दौरान भी जो है nose प्रेस हो जाता है, उसके कारण भी जो है वो nose के अंदर crooked nose. सो ये कॉमन रीज़न है दोस्तों crooked nose or deviated nose deformity. So I think this information regarding the crooked nose uh, or the deviated nose is useful for you, and you can share this information to your family, friends and colleagues just to create regarding the nose problems. And आपका कोई questions है, आपकी कोई query है, आप मेरे कमेंट बॉक्स पे पुटअप कर सकते हैं। Definitely I reply it, and for more information you can log in my jaipurdoorbeenhospital.com website. Thank you.